पिछले कुछ समय से बॉलीवुड की ऑडियंस चिल्ला चिल्ला कर कह रही थी कि भैया बॉलीवुड वाले ओरिजिनल फिल्में बनाएंगे तो हम उन फिल्मों को सपोर्ट करेंगे और उन फिल्मों को सुपर डुपर हिट करा देंगे। और वैसे भी बॉलीवुड में आजकल आप देख रहे हो कि ढेर सारी रीमेक फिल्में बन रही है, जिन फिल्मों को देख देख कर ऑडियंस पूरी तरह से बोर हो चुकी है। लेकिन दोस्तों फाइनली हमारे एक्शन हीरो Vidyut Jamwal एक ओरिजिनल फिल्म लेकर आए हैं जिसका नाम है IB71। जी हाँ दोस्तों, IB71 जिसका ट्रेलर अभी कुछ देर पहले रिलीज हुआ और ट्रेलर पूरी तरह से कमाल का है। जी हाँ दोस्तों, इस ट्रेलर को देखने के बाद इस फिल्म के लिए जो एक्साइटमेंट है वो ऑटोमेटिक बढ़ जाती है, क्योंकि दोस्तों फिल्म की जो कहानी है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। किस तरह 1971 में इंडिया और पाकिस्तान के बीच एक और युद्ध होता है, लेकिन इस बार माइंड गेम होता है और किस तरह इंडिया अपने दिमाग से पाकिस्तान को हराता है, उसी की कहानी है IB71। अब दोस्तों फिल्म की कहानी सेट है 1971 में और यहाँ पर ट्रेलर में जिस तरह से 1971 का एरा दिखाया है वो काफी बढ़िया और रियलिस्टिक लग रहा है। हर एक फ्रेम और हर एक विजुअल आपको कहीं ना कहीं 1971 में लेकर जाता है और बताता है कि उस समय में सब कैसा दिखता था। तो ट्रेलर में यहाँ पर वीडियोग्राफी कमाल की है, साथ ही साथ इस ट्रेलर का जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो भी काफी बढ़िया है, मतलब कि बैकग्राउंड म्यूजिक तो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर ट्रेलर में जो डायलॉग्स है वो भी काफी पावरफुल है और इस ट्रेलर में Vidyut Jamwal का लुक उनकी पिछली फिल्मों से काफी हटकर है। वैसे भी Vidyut Jamwal एक्शन में तो सबके बाप माने जाते हैं, लेकिन इस बार वो एक्शन से थोड़ा हटकर कुछ नया करने का ट्राई कर रहे हैं और ट्रेलर देखकर लगता है कि Vidyut Jamwal ने कुछ नया परफेक्ट तरीके से किया है। तो इस नया अवतार में Vidyut Jamwal को देखना काफी मजेदार हो रहेगा। साथ ही साथ दोस्तों ट्रेलर में हमें देखने को मिल रहे हैं बॉलीवुड के लेजेंड अनुपम खेर सर, और अनुपम खेर सर भी ट्रेलर में काफी बढ़िया लग रहे हैं और अनुपम खेर सर का जो कैरेक्टर है वो भी काफी इंटरेस्टिंग नजर आ रहा है। तो दोस्तों ट्रेलर में बैकग्राउंड म्यूजिक अच्छा है, वीएफएक्स काफी शानदार है, खास करके जो प्लेन वाले और जो सीन दिखाए ना काफी अच्छे लग रहे हैं। तो background music, VFX, visual, dialogues, film की स्टोरी भी अच्छी है। मतलब कि कुल मिलाकर देख सकते हैं कि फाइनली बॉलीवुड ने एक ओरिजिनल यूनिक फिल्म हमें दी है। तो दोस्तों जितने भी लोगों की शिकायत रहती है कि बॉलीवुड अच्छी और ओरिजिनल फिल्में नहीं बनाता, उन सबकी शिकायत IB71 से दूर हो जाएगी, क्योंकि ट्रेलर अच्छा भी लग रहा है और ओरिजिनल भी है। अब फिल्म रिलीज होगी 12 मई को, तो यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ा धमाका कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, ट्रेलर सुपर डुपर हिट है तो उम्मीद कर सकते हैं कि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ की कमाई तो हंसते हंसते कर जाएगी। बस इस फिल्म को हम सबके सपोर्ट की जरूरत है, क्योंकि दोस्तों वैसे भी आप बोलते हो ना कि बॉलीवुड में ओरिजिनल फिल्में नहीं बनती, तो ये ओरिजिनल फिल्म है, इससे सपोर्ट तो बनता है। साथ ही साथ फिल्म के हीरो और प्रोड्यूसर खुद है हमारे Vidyut Jamwal, और Vidyut Jamwal तो रियल सेल्फ मेड स्टार है, तो उनका सपोर्ट भी बनता है। वैसे भी दोस्तों फिल्म काफी बढ़िया होगी, इसकी गारंटी क्या है, कि इसके जो डायरेक्टर है ना संकल्प रेड्डी, वो इससे पहले द गाजी अटैक जैसी शानदार फिल्म बना चुके हैं। तो यहाँ पर संकल्प रेड्डी पर भी पूरा भरोसा है कि वो एक बार फिर से IB71 के रूप में ऑडियंस को एक अच्छी और दमदार फिल्म देंगे। तो दोस्तों तैयार हो जाइए 12 मई को इस फिल्म को सिनेमाघरों में देखने और एंजॉय करने के लिए। बाकी दोस्तों आपको IB71 का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।